हाई गाइस तो अर्रबी एसो टो टोटी टोटी ट्री में हमने क्या रिखा कि आर्टिफिशल इंसेमिनेशन से कुश्चन आया तो आर्टिफिशल इंसेमिनेशन हम लोगो कम्प्लीट करना है इस बार तो आर्टिफिशल इंसेमिनेशन कहां मिलेगा हम लोग जाएंगे टी ए यह एक मिनट उखो कि यहां पीड तो यहां पर दीको beautiful insemination लिखा हूँ है ठेक्छा कंच के us के बाहर हम लोग क्या करेंगे चिए artificial insemination के अंदर जाएंगे और यहां पे क्या देखेंगे कि यहां पे आपको तीनों का artificial insemination के बारा में दिया हुआ है cattle, goat, poultry फिर क्या करेंगे कि artificial insemination cattle में जाएंगे और आपको समझ नहीं आज तो बता ना मैं इसके लिए बीटियो बना दूंगा कि इसमें क्या क्या इंपॉर्टेंट है और उसके बाद हम लोग बैक जाके गोट का आर्टिफिशल इंसेमिनेशन के बारे में पढ़ेंगे उसके बाद आर्टिफिशल इड्वांटेज़ इस डिसद्वांटेज़ इस उतना जरूरत नहीं है जरूरत है कुछ तो स्टाटिक पार्ट रहता है इसमें करेक्टरिस्टिक और यह सब देखेंगे इसमें कैसे होता है इंसेमिनेशन प्रोसीजर और स्पर्म कॉंसेंट्रेशन स्पर्म कॉंसेंट्रेशन सबसे ज्यादा देख लो किसका होता है टॉम गैंडर ड्रेक यह सब स्पीसेज है फिर कॉंसेंट्रेशन जरूरत कितना होते हैं वॉल्यूम देख लेना फिर आप इसमें क्या देखोगे यहां पर यह भी देख सकते हो एक्युपिमेंट्स है नौन क्याइक्त्रेशन से कुश्शन आया है तो सिमें को कम्प्लीट करना हमें हमारी ौ इंपोर्टेंट हो जाता हैं कोई भी कोशन हमें नहीं छोड़ना है हमें एकदम देखना है कि कहां से कोशन आ और उस चीजों को अटाक करना है, ठीक है, हर चीज, हर चीज, इंटरनेट और TNU वेबसाइट पर लगभग हर चीज अवलेबल है, पस खोजनी के ज़रूरत है, ठीक है, Thank you so much, bye-bye. खर दोड़ लादे